नमस्कार, RS Annapurna kitchen में आपका स्वागत है। आज हम शरद पूर्णिमा स्पेशल में basundi बनाएंगे। शरद पूर्णिमा के दिन basundi का भोग लक्ष्मी नारायण को लगाया जाता है। तो चलिए बनाते हैं। हमने एक लीटर दूध ले लिया है और इसे गैस पर रख दिया है गर्म होने के लिए, और इसे हम बीच-बीच में चलाते हुए पकाएंगे ताकि नीचे तली में जाकर दूध लगे नहीं, और इसे अच्छी तरह उबाल आने देंगे। तो देखिए अब इसमें उबाल आना शुरू हो गया है और इसे हमें लगातार चलाते रहना है। शुरू में हमने गैस का फ्लेम तेज़ रखा, जब उबाल आने लगा तो फिर हमने मीडियम रख दिया है। तो देखिए अब ये गाढ़ा हो चुका है, आधा घंटा लगभग हो चुका है। कुछ लोग इस दूध को गाढ़ा करने के लिए ब्रेड के टुकड़े डाल देते हैं या फिर इसमें डाल देते हैं Milk पाउडर, इससे भी गाढ़ा हो जाता है जल्दी। अगर आपको और इस अच्छा टेस्ट चाहिए तो आप इसमें खोआ डाल सकते हैं। एक लीटर दूध में वन फोर्थ कप खोआ डाल दें तो इससे टेस्ट भी अच्छा आता है और जल्दी गाढ़ा हो जाता है। अब देखिए दूध हमारा गाढ़ा हो चुका है, तब हम इसमें Dry fruits डाल देंगे और केसर के धागे डाल देंगे। आप बिना Dry fruits और बिना केसर के भी बना सकते हैं, अगर डाल दे तो और अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आता है। तो इसे भी हम लगातार चलाते हुए दस से पंद्रह मिनट के लिए और पकाएंगे ताकि दूध और गाढ़ा हो जाए। तो देखिए दूध हमारा पहले से और थोड़ा गाढ़ा हो चुका है। दूध पकते पकते पहले से आधा हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे शक्कर। मीठा आपको जितना पसंद है उस हिसाब से शक्कर डालें। हमने वन फोर्थ कप से एक दो चम्मच और ज़्यादा डाला है। आपको जितना मीठा पसंद है उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। देखिए ये गाढ़ा हो चुका है। आप इसे गर्म में ही ऐसे ही खा सकते हैं या फिर आप इसे ठंडा करने के बाद में खाएं। ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा और गाढ़ा होगा तो अब हम इसे गैस से उतार लेंगे और इसमें हम इलायची पाउडर डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे और इसे थोड़ा देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैसे जैसे ठंडा होगा basundi हमारा गाढ़ा होता जाएगा। आप इसे गर्म में ही खा सकते हैं या फिर ठंडा ठंडा फ्रिज में रख दें और ठंडा ठंडा सर्व करें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली नई वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ।